So guys welcome back to micro classes. हमारी Ctet July 2024 के लिए English Pedagogy की क्लासेस चल रही है पेपर वन और पेपर टू के लिए। English Pedagogy की थर्ड क्लास है। इस वीडियो में हम हल्का सा लिटरेचर के बारे में पढ़ेंगे और ये देखेंगे कि हमारी Acrostic Poem और Didactic Poetry वगैरह कुछ जो लिटरेरी टर्म होती हैं इनका क्या अर्थ होता है और इनसे किस तरह के क्वेश्चन आपके ctet के एग्जाम में पूछे जाते हैं, वे क्वेश्चन भी हम इस सेशन के लास्ट में कवर करने वाले हैं।
आज का हमारा टॉपिक है लिटरेचर, साहित्य। किसी भी लैंग्वेज का ओरल और रिटन वर्क जो भी होता है उसे हम उस लैंग्वेज का लिटरेचर बोलते हैं। Literature refers to collection of oral and written work of any language. ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Literature works as evolutionary function for a language. Literature कैसे काम करता है किसी भाषा के लिए? एवोल्यूशनरी फंक्शन के रूप में काम करता है। किसी भी भाषा के विकास में योगदान देता है लिटरेचर, या फिर किसी भी लैंग्वेज का लिटरेचर उस समाज के विकास में योगदान देता है। लिटरेचर कैसे काम करता है? एवोल्यूशनरी फंक्शन के रूप में काम करता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ctet पूछता है इसे। अब लिटरेरी काफ़ी सारी फॉर्म्स होती हैं। किसी भी लैंग्वेज का जो लिटरेचर होता है उसकी काफ़ी सारी फॉर्म होती है, जैसे प्रोज होता है, पोएट्री होता है, फिक्शन, नॉन फिक्शन, काफ़ी सारी फॉर्म्स होती हैं। इस तरह और भी होती हैं जिन्हें हम जानराज भी बोल देते हैं। इस जो वर्ड लिखा हुआ है इसे हम जानराज पढ़ते हैं। लिटरेरी फॉर्म्स और जानराज लिटरेचर की होती हैं। अगर हम इंग्लिश लिटरेचर के जानराज या लिटरेरी फॉर्म की बात करें, इस तरह की कुछ इंग्लिश में लिटरेचर होता है, लिटरेचर की फॉर्म होती है, जानराज होता है। इन्हें आप हल्का सा पढ़ना चाहते हैं पढ़ सकते हैं, बाकी ctet इनके बारे में नहीं पूछता। अब उस टॉपिक की बात करते हैं जो ctet पूछता है, Acrostic Poem. अगर आप कोई पोएम लिखते हैं और उस पोएम की हर एक लाइन में एक निश्चित जगह का अगर आप कोई लेटर लेते हैं और उस लेटर को आपस में मिलाकर, उन लेटर्स को आपस में मिलाकर कोई एक वर्ड बन जाता है जिसे आप बोल सकते हैं, उस पोएम को हम Acrostic Poem बोलते हैं। जैसे हमने एक पोएट्री लिखी, ये एक पोएट्री है, एक पोएम है, thoughtful, energetic, amazing, caring, helpful, encouraging, responsible. इस पोएट्री के, इस पोएम के हर एक लाइन का एक निश्चित लेटर हम अगर उठा रहे हैं और उससे अगर एक शब्द बन जाता है, इस पोएम को हम Acrostic Poem कहेंगे। Acrostic Poem हम कैसे लिखते हैं? मान लीजिए हमारे पास एक वर्ड है कंप्यूटर, हमारे पास एक वर्ड है कंप्यूटर। इसके बारे में अगर हमें Acrostic Poem लिखनी है तब हम कैसे लिखेंगे? सबसे पहले तो सी लेंगे, सी से कुछ बना देंगे, ओ लेंगे, ओ से कुछ बना देंगे, एम लेंगे, एम से कुछ बना देंगे, पी लेंगे, पी से कुछ बना देंगे। किसी एक वर्ड के हर एक लेटर से एक शब्द बना देना या फिर उस लेटर पर कोई एक लाइन लिख देना, उस चीज़ को हम Acrostic Poem बोलते हैं, Acrostic Poem. जैसे हमने पोएम के बारे में ये लिख दिया, पोएम क्या होता है? Pick up a line, think of a topic, be creative, use your imagination. इस तरह से ये पोएम लिखी जाती है।
और हर लाइन का अगर हम एक लेटर हाईलाइट करें तो उससे पोएम भी बन जाती है। हम टीचर के बारे में ये सब लिख रहे हैं कि टीचर क्या होता है, टीचर ये सब होता है। हर एक लाइन का एक निश्चित लेटर अगर हम ले उससे एक शब्द बन जाता है जिसे हम बोल सकते हैं, जिसे हम स्पेल्ड आउट कर सकते हैं, वो Acrostic Poem होगा। In this type of poem, certain letter in each line makes a word that is spelled out. इस तरह के पोएम में क्या होता है, हर एक लाइन का एक निश्चित वर्ड आपस में मिलकर एक वर्ड बना देता है जिसे हम बोल सकते हो, स्पेल्ड आउट कर सकते हो। It is a poem whose first letter of every line is always spelled out. इस तरह की पोएम में किसी भी लाइन का जो सबसे पहला लेटर होता है उसे हम स्पेल्ड आउट कर सकते हैं। अब पहला भी हो सकता है, सबसे लास्ट वाला भी हो सकता है, बीच का भी कोई हो सकता है, उससे मतलब नहीं होता। लेकिन हर एक लाइन का एक निश्चित लेटर अगर हम ले और सारे लेटर्स हर लाइन के मिला दें तब कोई एक वर्ड बनेगा और उस वर्ड के आसपास ही वह पोएट्री लिखी हुई होती है। ऐसी पोएम को Acrostic Poem हम बोलते हैं। अब बात करते हैं Didactic Poetry. Didactic Poetry क्या होता है? ऐसी पोएट्री जो हमें कुछ सिखाए, हमें कोई ज्ञान प्रदान करे। A poetry that teaches us something is called didactic poetry. हमें अगर कोई पोएट्री कुछ ज्ञान दे रही है उस पोएट्री को हम Didactic Poetry कहेंगे। A poetry that teaches something is called didactic poetry. जो कुछ सिखाती है उसे Didactic Poetry बोलते हैं। A poetry with moral lesson is called didactic poetry. Moral lesson मतलब जो हमें नैतिक शिक्षा दे, ऐसी पोएट्री को हम Didactic Poetry बोलते हैं। सीधी सी बात है, कोई भी पोएट्री अगर आपको कुछ सिखाए उसे हम Didactic Poetry कहेंगे। अब बात करते हैं Imagery की। Imagery इंपॉर्टेंट है ctet के लिए, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। Imagery, Imagery क्या होता है? अगर आप कोई भी पोएट्री, पोएम या प्रोज, नोवेल कुछ भी लिख रहे हैं, आप कोई भी लिटरेचर लिख रहे हैं, लिटरेचर लिखते टाइम आप कोई ऐसी लाइन लिखते हैं जो हमारे सेंसेस से संबंधित होती है, जो हमारे सेंस होते हैं, इंद्रियां होती हैं ना, आँख होती है, नाक, कान, स्पर्श होता है, जीभ होती है जिससे हम टेस्ट करते हैं, जो हमारी पांच इंद्रियां होती हैं, पांच इंद्री जो होती है हमारी, फाइव सेंसेस जो होते हैं, अगर आप उनकी बात करते हैं कोई भी लिटरेचर लिखते टाइम, और उस प्रक्रिया को हम कहेंगे Imagery. अगर एक राइटर लिख रहा है कुछ, लिखते टाइम कोई ऐसी लाइन लिखता है जो हमारे फाइव सेंसेस से संबंधित है, पांच इंद्रियों से संबंधित है, उस प्रक्रिया को, उस प्रोसेस को हम Imagery कहेंगे। एक राइटर क्या लिख सकता है, मैं चल रहा था, चलते चलते मैंने कुछ महसूस किया, मेरे हाथ पे कुछ लगा, कुछ महसूस हुआ मुझे। यहाँ पर हम स्किन वाले, टच वाले सेंस की बात कर रहे हैं। मैंने एक पेड़ के हाथ लगाया, वो पेड़ बहुत गर्म था।
यहाँ पर भी हम स्किन की बात कर रहे हैं, टच सेंस की बात कर रहे हैं। अचानक से मैंने उसे देखा और मैं घबरा गया, हम देखने की बात कर रहे हैं। एक राइटर ऐसे भी लिख सकता है, मुझे एक अजीब सी स्मेल आई और मैं वहाँ से भाग गया। अब स्मेल की बात कर रहा है, मतलब हमारे सेंस की बात कर रहा है, कुछ सूंघने की, कुछ स्निफ करने की। कोई भी राइटर, कोई भी पोएट लिखते टाइम अगर कोई ऐसी लाइन लिखता है जो हमारे सेंसेस से संबंधित होती है, पांच इंद्रियों से, उस प्रक्रिया को हम Imagery बोलते हैं। Imagery is related to our senses, जो हमारे सेंस होते हैं, फाइव सेंसेस होते हैं, उनसे रिलेटेड होती है imagery. Imagery appears when the writer put some sentences और words that are related to our senses. अगर एक राइटर कुछ शब्द या कोई वाक्य प्रयोग कर रहा है जो हमारे सेंसेस से संबंधित है, तब Imagery अपीयर्स हो जाएगी, वहां पर Imagery होगी। Imagery appears when the language appeals with one or more senses. In imagery such sentences are used that are related to our five senses. वही बात हो जाती है, ऐसे सेंटेंस अगर कोई यूज कर रहा है जो हमारे पांच सेंसेस से रिलेटेड है, उसे हम Imagery कहेंगे। बात एक ही है, कोई राइटर, कोई पोएट ऐसी लाइन लिख रहा है, ऐसे वर्ड या ऐसे सेंटेंस यूज कर रहा है जो हमारे सेंसेस से रिलेटेड है, उसे हम Imagery बोलते हैं। Imagery helps bringing imagination power in reading. अगर हम रीड कर रहे हैं कुछ, हमारी इमेजिनेशन पावर बढ़ जाती है Imagery का अगर कोई राइटर प्रयोग करता है। एग्जाम्पल देख लेते हैं आप Imagery का कैसे यूज कर सकते हैं। कोई राइटर लिख रहा है, spring roses filled the home with formal perfume, मतलब जो रोज हैं, स्प्रिंग सीजन के जो रोज हैं, गुलाब हैं, उन्होंने हमारे घर को एक खुशबू से भर दिया, फॉर्मल खुशबू से। मतलब हम सूंघने की बात कर रहे हैं कुछ, कि राइटर को कुछ फील हुआ, अच्छी खुशबू फील हुई उसके घर में, तो हम नोज की बात कर रहे हैं, नोज सेंस की बात कर रहे हैं कुछ। The lemon flavour is soaked my tongue, lemon का जो नींबू का जो फ्लेवर था उसने मेरी जीभ को सोक में डाल दिया, अचानक से आश्चर्यचकित कर दिया, कितना खट्टा कहाँ से आ गया। तब हम टेस्ट के और टंग की बात कर रहे हैं, ये भी एक Imagery है। Imagery इस तरह से यूज करते हैं हम, जब भी हम किसी सेंटेंस को या वर्ड को यूज करेंगे जो हमारे फाइव सेंसेस से रिलेटेड होता है, उसे हम Imagery बोलते हैं। अब बात करते हैं टाइप्स ऑफ Imagery. Imagery पांच प्रकार की होती है, क्योंकि हमारे सेंस भी पांच होते हैं, इस वजह से Imagery भी पांच प्रकार की होती है। विजुअल Imagery जो हमारी देखने से आंखों से रिलेटेड होगी, जब हम कुछ देखेंगे, अगर कोई राइटर कुछ देखने से संबंधित लाइन लिख रहा है, वहां पर विजुअल Imagery होगी। ऑडिटोरी Imagery, अगर कुछ राइटर सुनने से संबंधित, ऑडियो से या ईयर से संबंधित कोई बात लिख रहा है कुछ सुनने से, वहां पर ऑडिटोरी Imagery होगी। ओल्फैक्टरी Imagery, अगर कुछ सूंघने से या नोज की कोई राइटर बात करता है, वहां पर ओल्फैक्टरी Imagery होगी। गस्टेटरी Imagery, अगर हम टेस्ट या टंग की बात करते हैं, कुछ चखने की बात करते हैं, टेस्ट करने की, वहां पर गस्टेटरी Imagery होगी। टैक्टाइल Imagery, अगर हम कुछ फील करने की, स्किन की बात करते हैं, स्किन से हम फील करते हैं गर्म ठंडा, उसकी अगर हम बात करते हैं, वहां पर टैक्टाइल Imagery होगी। ये हमारे इंपॉर्टेंट पॉइंट थे जो ctet पूछता है हमारे लिटरेचर से। अब बात करते हैं इस टॉपिक से ctet किस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में पूछता है।
हमारा आज का सबसे पहला क्वेश्चन है, a poem whose first letter of each line spelled out a word is called. ऐसी पोएम जिसके हर एक लाइन का पहला लेटर बोला जाता है एक शब्द के रूप में, उसे हम क्या बोलेंगे? उसे हम बोलते हैं एक्रोस्टिक। Acrostic Poem बोलते हैं। इस तरह से होती है, जैसे कंप्यूटर मैंने बताया था, सी से कुछ बनेगा, ओ से कुछ, एम से कुछ, और टोटल मिलाकर यहाँ पर कंप्यूटर बन जाएगा। इसे हम Acrostic Poetry बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, a poetry that teaches us a moral something is called. Moral lesson या कोई भी मोरल चीज अगर कोई पोएट्री सिखा रही है हमें, उसे हम Didactic Poetry बोलते हैं, Didactic Poetry कह सकते हैं, Didactic Poetry. नेक्स्ट बात करते हैं हम, which one of the following is related to senses. Imagery हमारे सेंसेस से रिलेटेड होती है, Imagery कहाँ पर है? इसका आंसर सी है। नेक्स्ट बात करते हैं हम, which is not related to imagery. Imagery से क्या चीज़ संबंधित नहीं है? Imagery is related to senses, ये तो सही है। Imagery appeals directly one or more senses, ये भी सही है। It is related to phonetic, ये गलत है। It helps bringing imagination power in reading, ये भी सही है। अब हमें गलत वाला ही बताना है क्योंकि ऊपर नोट लिखा हुआ है, आंसर हमारा सी हो जाता है। ये सी है जो Imagery से संबंधित नहीं है। लिटरेचर किस प्रकार काम करता है, किस फंक्शन के रूप में काम करता है एक लैंग्वेज के लिए? लिटरेचर हमेशा एवोल्यूशनरी फंक्शन के रूप में काम करता है, डी के रूप में। हल्का फुल्का वह प्रिजर्वेटिव फंक्शन के रूप में भी काम कर सकता है, लेकिन मोस्टली वह एवोल्यूशनरी फंक्शन के रूप में काम करता है। ये आज का हमारा टॉपिक था, आई होप आप समझ पाए होंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम English Pedagogy की फोर्थ क्लास लेकर आएंगे। वीडियो आपको अच्छी लगी हो आप इसे लाइक कर सकते हैं, ctet ग्रुप वगैरह में दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। ctet की सभी सब्जेक्ट की रेगुलर क्लासेज लेने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Till then bye bye, take care.